नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the metro Wala में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली METRO द्वारा हाल ही में शुरू किए गए टिकट की एक नई फैसिलिटी के बारे में, जिसे हम MJQRT कहते हैं। MJQRT यानी एक ऐसी क्यूआर टिकट जिसको आप अपने स्मार्ट कार्ड की तरह ही मल्टीपल जर्नी यानी बार बार यात्रा करने के लिए यूज़ कर सकते हैं और प्रत्येक बार यात्रा करने पर आपको आपके किराए में 20% का डिस्काउंट भी मिलेगा। इस टिकट की सबसे खास बात यह है कि आपको स्मार्ट कार्ड की तरह इसे फिजिकली अपने वॉलेट, पर्स या जेब में लेकर चलने की ज़रूरत नहीं है। तो आखिर यह MJQRT exactly क्या है और भी इसके फ़ायदे या नुकसान क्या हैं और इसे ख़रीदने के लिए क्या करना पड़ेगा और यह नॉर्मल क्यूआर टिकट और स्मार्ट कार्ड से किन मामलों में अलग है, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए सबसे पहले ये जानते हैं कि आखिर ये MJQRT यानी कि MULTIPLE JOURNEY QR TICKET क्या है। दिल्ली METRO में अभी फ़िलहाल यात्रा करने के लिए टिकट के रूप में आपको दो विकल्प दिए जाते हैं। पहला है स्मार्ट कार्ड और दूसरा है क्यूआर टिकट। आज से कुछ महीने पहले क्यूआर टिकट की जगह पे टोकन दिया जाता था, लेकिन अब इसे बंद कर दिया गया है। फिलहाल जो क्यूआर टिकट दिया जाता है वो सिंगल टाइम जर्नी यानी कि केवल एक बार यात्रा करने के लिए दिया जाता है। लेकिन अब दिल्ली METRO ने बार बार टिकट खरीदने के झंझट से बचने के लिए MJQRT को लॉन्च किया है। यानी अब आपको केवल एक बार ही अपने मोबाइल से एक क्यूआर टिकट खरीदना होगा और आप इस टिकट को बार बार स्मार्ट कार्ड की तरह ही यूज़ कर पाएंगे। इस क्यूआर टिकट की कीमत डेढ़ सौ रुपये होगी, जिसमें आपको यात्रा करने के लिए डेढ़ सौ रुपये दिए जाएंगे और आप जब भी यात्रा करेंगे तो आपके किराए की राशि टिकट के बैलेंस में से काट लिया जाएगा। अगर यात्रा करने के बाद आपका बैलेंस कम हो जाता है तो आप स्मार्ट कार्ड के तरह ही इसे रिचार्ज भी कर पाएंगे। इसके साथ ही जिस तरीके से स्मार्ट कार्ड में पीक आवर्स यानी कि सुबह आठ बजे से लेके दोपहर बारह बजे और शाम को पाँच बजे से लेकर नौ बजे के बीच में यात्रा करने पर दस परसेंट डिस्काउंट मिलता है और नॉन पीक आवर्स यानी सुबह में आठ बजे से पहले, दोपहर में बारह से पाँच के बीच में और रात में नौ बजे के बाद यात्रा करने पर बीस परसेंट डिस्काउंट मिलता है। ठीक उसी तरीके का डिस्काउंट आपको इस MJQRT में भी मिलेगा। चलिए अब हम MJQRT और एग्जिस्टिंग स्मार्ट कार्ड और क्यूआर टिकट में क्या अंतर है इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए, नॉर्मल क्यूआर की टिकट की तुलना में MJQRT एक से अधिक बार के यात्रा के लिए बना है। नॉर्मल क्यूआर टिकट को आप ऑनलाइन या ऑफलाइन काउंटर दोनों के माध्यम से खरीद सकते हैं, लेकिन MJQRT केवल ऑनलाइन ही अपने मोबाइल से खरीदा जा सकता है। नॉर्मल क्यूआर टिकट में आपको किराए में कोई डिस्काउंट नहीं मिलता है, जबकि MJQRT में आपको किराए में 10 से 20 परसेंट के बीच में डिस्काउंट मिलता है। अगर हम MJQRT की तुलना स्मार्ट कार्ड से करें तो तो हालांकि स्मार्ट कार्ड और MJQRT दोनों की कीमत डेढ़ सौ रुपये ही है, लेकिन स्मार्ट कार्ड में डेढ़ सौ रुपये जब आप देते हैं तो आपको पचास रुपये सिक्योरिटी के रूप में काट लिया जाता है और यात्रा करने के लिए आपको केवल सौ रुपये ही दिया जाता है, जबकि MJQRT में आपको कोई भी सिक्योरिटी डिपॉजिट नहीं करना है, यानी कि जब आप डेढ़ सौ रुपये पे करेंगे तो आपको यात्रा के लिए भी डेढ़ सौ रुपये ही मिलेंगे। अगर आपका स्मार्ट कार्ड खो जाता है तो आप आप उसके बैलेंस को दोबारा नए कार्ड में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं, लेकिन लेकिन जिस मोबाइल से आपने MJQRT खरीदा है, अगर वह मोबाइल खो जाए, चोरी हो जाए या ख़राब हो जाए तो आप अपने नए मोबाइल में अपना पुराना MJQRT का बैलेंस वापस पा सकते हैं। MJQRT non transferable है, यानी इसका प्रयोग केवल उसी मोबाइल से किया जा सकता है जिस मोबाइल से इसे खरीदा गया है। इस क्यूआर टिकट का डिज़ाइन हमेशा बदलते रहता है, इसलिए आप स्क्रीनशॉट लेकर किसी दूसरे मोबाइल से इसका यूज़ नहीं कर पाएंगे। MJQRT का बैलेंस कम होने पर आप इसे कम से कम पचास रुपये और अधिक से अधिक तीन सौ रुपये तक ऑनलाइन मोड यानी कि क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या यूपीआई से रिचार्ज कर सकते हैं। MJQRT का एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि यात्रा शुरू करने के लिए आपके क्यूआर टिकट में कम से कम आपके पास साठ रुपये का बैलेंस ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि दिल्ली METRO का अधिकतम किराया साठ रुपये है। इसीलिए दिल्ली METRO ये मान के चल रही है कि कम से कम साठ रुपये अगर आपके क्यूआर टिकट में है तभी आप यात्रा शुरू कर पाएंगे। चलिए अब ये समझते हैं कि MJQRT कहाँ मिलेगा या इसको खरीदने के लिए क्या करना पड़ेगा। M J M J Q R T को खरीदने के लिए आपको प्ले स्टोर से DMRC momentum 2.0 Delhi सारथी नाम के ऐप को डाउनलोड करके इस पर रजिस्ट्रेशन करना होगा और उसके बाद ये जो MULTIPLE JOURNEY QR TICKET वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है, यहाँ पे कम से कम डेढ़ सौ रुपये का रिचार्ज करके आप अपने क्यूआर कोड खरीद सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या इस MJQRT के आने से जो नॉर्मल क्यूआर टिकट है या जो नॉर्मल स्मार्ट कार्ड है वो बंद हो जाएंगे? तो इसका जवाब है नहीं, जो नॉर्मल स्मार्ट कार्ड या जो नॉर्मल क्यूआर टिकट है वो अभी भी चलेंगे। इसके अलावा ये एक एडिशनल फैसिलिटी DMRC की तरफ से दी गई है। दोस्तों, आशा करता हूँ कि MJQRT के बारे में एक अच्छी जानकारी मैं आपको दे पाया हूँ। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल रह गया हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो का कंटेंट पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के बीच में इस वीडियो को शेयर करें और अगर आप इस वीडियो को हमारे चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल पर को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद।